आदर्श, मान्यताओं और श्रद्धा, आस्था आदि में एक चीज का ये अमन है, वे है पूर्वाग्रह दश। हमें मिलजुल कर सोच विचार करने के लिए सक्षम होना चाहिए, लेकिन हमारे पूर्वाग्रह, हमारे आदर्श आदि उस क्षमता और ऊर्जा को सीमित करते हैं जो मिलजुल कर सोच विचार, जांच पड़ताल करने के लिए आवश्यक होती है। संसार भर में फैले पसरे भ्रम, अव्यवस्था, दुर्दशा, आतंक, विनाश और भयावह हिंसा के पीछे क्या निहितार्थ हैं? इसके बारे में सोचने विचारने, इसका अवलोकन और जांच पड़ताल करने के लिए हमें पूर्वाग्रह रहित ऊर्जा से सक्षम होना होता है और हमारे सामने ही घट रहे केवल बाहरी तथ्यों से नहीं बल्कि हमारे भीतर अंतःस्थल तक गहराई में जो हो रहा है, इन सब बातों का महत्व या क्या अभिप्राय है, इसे हम सबको मिलजुल कर ही जानना समझना होगा, ना कि आप किसी और दिशा में सोचे और मैं किसी और दिशा में, बल्कि एक साथ एकजुट होकर प्रत्येक तथ्य का जो एकमात्र सत्य है उसे जानना होगा। यह अवलोकन, यह जांच पड़ताल प्रभावित, बाधित होती है अगर हम अपने अपने पूर्वाग्रहों से, अपने विशेष अनुभवों, अपने निष्कर्षों से चिपके चिपटे रहें। क्योंकि जिस तरह दुनिया विखंडित हो रही है, जिस तरह संसार का पतन या ह्रास होता दिख रहा है, जिस तरह दुनिया में नैतिकता का संवेदना भाव खो गया है, जिस दुनिया में कुछ भी पवित्र पावन दिव्य शेष नहीं रहा, जहां कोई अन्य किसी का मान सम्मान नहीं कर रहा, ऐसे संसार के बारे में मिलजुल कर सोचना विचारना अत्यंत ही जरूरी हो गया है। केवल सतही या किसी फैशन की तरह औपचारिक रूप से नहीं बल्कि गहराई से हमें दुनिया की इस हालत, इसमें निहित अर्थों के बारे में जानना समझना होगा। हमें यह पता लगाना होगा कि हजारों बरस के विकास के बाद आप मैं और सारी दुनिया इतनी हिंसक, निर्दयी या बेरहम, विध्वंसक क्यों हो गई है, क्यों हम हमेशा युद्धों में रत रहते हैं, परमाणु बम बनाते रहते हैं। तकनीकी जगत टेक्नोलॉजिकली में हमने ज़्यादा से ज़्यादा प्रगति की है, क्या इसलिए, क्या यही वह एक वजह है जो संसार की आदमी की ऐसी हालत के लिए जिम्मेदार है? तो आइए सोचें विचारें, मेरे हिसाब से या आप अपने हिसाब से नहीं, बल्कि मिलजुल कर अपने छोटे छोटे दिमागों में मौजूद बुद्धि की, सोचने विचारने की आम क्षमता से।